लंदन पेरिस, ये आप देख सकते हैं किस तरीके से दिल्ली का विकास अरविंद केजरीवाल जी ने किया है।
केजरीवाल के ऐसी तैसी जब कोई काम ना हो यहाँ।
अब इसमें रात में अगर बच्चा इसमें कोई गिर जाए तो क्या हाल होगा? यहाँ सीवर साफ कराने के लिए पैसे देने पड़ते हैं। यहाँ पर पब्लिक जो है अपने आप को ठगा महसूस कर रही है।
गलती से बाई चांस अगर मेरा हाथ स्लिप हो गया, कुछ भी हो गया हो, कोई बच्चा ही गिर जाए, चाहे मैं ही गिर जाऊं, तो उसकी जिम्मेदारी कौन है?
मीठा पानी आता है लेकिन उसमें कीचड़ आता है, तीसरे दिन चौथे दिन थोड़ा बहुत आएगा, नहीं तो नहीं आता।
यही गटर का पानी हम सब पिए, मोटर चालू करते यही पानी जाता है, घर के अंदर जाता है, तो क्या यही पानी पी के यही इसलिए वोट देते हैं।
गुलाब सिंह आपके क्षेत्र में आएंगे वोट मांगने, अगला साल विधानसभा चुनाव है।
चप्पल से मारेंगे, क्यों आएंगे वोट मांगने? जब काम नहीं करेगा तो वोट मांगने का उसको हक किसने दिया है?
अगर आम आदमी पार्टी का कोई सा भी कार्यकर्ता या गुलाब सिंह अगर यहाँ दिखाई दिया तो उसके साथ में क्या होगा, उसका जिम्मेदार स्वयं गुलाब सिंह और गुलाब सिंह के कार्यकर्ता होंगे।
मैं जाता हूँ ना उधर अपने दोस्त के घर, तो ये सब देख के मेरे को बहुत गंदा सा होता है और एकदम गंदी बदबू आती है इधर।
बदबू इस पानी से आ रहा है, शायद इसीलिए लगता है केजरीवाल जी ने मोहल्ला क्लिनिक बनवा रखा है। आप ये पानी पीजिए, बीमार होइए, उनके मोहल्ला क्लिनिक जाइए। नमस्कार, O News हिंदी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक कुमार। हम इस वक्त खड़े हैं मटियाला गांव के नन्हे पार्क में, जहां हम यहां अरविंद केजरीवाल जी के दावों की पोल खोलेंगे। दिल्ली को वो लंदन पेरिस बनाने की बात करते हैं, लेकिन कुछ जो ग्राउंड पे सच्चाई आपको दिख रही है, लंदन पेरिस, ये आप देख सकते हैं किस तरीके से दिल्ली का विकास अरविंद केजरीवाल जी ने किया है। बिजली, सड़क और पानी, खासकर ये तीन मुद्दा आम आदमी पार्टी का रहा है, जिस मुद्दे पे हर बार विधानसभा चुनाव वो पार्टी लड़ती है और दिल्ली की जनता भरपूर प्यार भी करती है। पहली बार सत्तर में सड़सठ सीट, तो दूसरी बार तिरसठ सीट देती है। लेकिन यहाँ जो है तकरीबन नौ साल से इस एरिया के जो विधायक है, आम आदमी पार्टी के विधायक गुलाब सिंह है, लेकिन इस एरिया का तो हाल हम आपको दिखा रहे हैं। तस्वीरें कहते हैं झूठ नहीं बोलती है, तस्वीर आप देख सकते हैं। इसके अलावा क्या कुछ और यहाँ समस्या इन लोगों को, स्थानीय लोगों को हो रही है, वो भी हम बारी बारी से इनकी बातें आपको सुनाएंगे। लेकिन उससे पहले एक बार हम ये बोर्ड दिखाना चाहते हैं। दरअसल ये जो काम है आप इस बोर्ड पे देख सकते हैं, B S E S Rajdhani power limited के अंदर ये काम हो रहा है। जाहिर सी बात है विधायक आम आदमी पार्टी का यहाँ पे गुलाब सिंह दूसरी बार विधायक बनते हैं, लेकिन इलाके के जो लोग हैं उनकी तरफ से साफ-साफ कहा गया है कि यहाँ जो है विधायक जो हमारे हैं सुन नहीं रहे, हम लोगों को नर्क बनाकर इस एरिया को छोड़ दिया है। और जब हम उनके पास पहुंचते हैं तो हमारी जो बातें हैं गुलाब सिंह सुन नहीं रहे हैं, एक तरह से वो इग्नोर किया जा रहा है। आप इस सड़कों का हाल देखिए, ऐसा लोगों को बताना, ये जो हाल है ये आज और कल की बात नहीं है, ये हर महीने हर साल तकरीबन कुछ ऐसा ही दृश्य यहाँ पे रहता है जो यहाँ के लोग बता रहे हैं। अब हम उन लोगों के पास चलेंगे और आगे आपको बताने की कोशिश करेंगे आखिर यहाँ के स्थानीयों को कैसी कैसी समस्याओं से जूझना पड़ रहा है। यहाँ कुछ माता जी है, कुछ बच्चे हैं, ये देखिए अब इन सड़कों के बीच खबर हमें लगी आगे स्कूल है, हर दिन तकरीबन सैकड़ों बच्चे इसी सड़कों से आगे स्कूल जाते हैं। अगर कोई बच्चा इसमें गिर जाए फिर उसका क्या होगा? हमारे साथ यहाँ भाई साहब है, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। सर, ये कितना फीट लंबा गहरा है?
भाई साहब कम से कम नौ फीट गहरा खड्डा है ये। ये सामने स्कूल है, एक पीछे सरकारी स्कूल है, और ये चार से पाँच दिन हो गए। ये दो एजेंसियां यहाँ पे काम कर रही हैं, आईजीएल और बीएसएस।
पहले बीएसएस वालों ने यहाँ पर इस लाइन को तोड़ा आईजीएल वालों की, आईजीएल वाले आए, उन्होंने खड्डा खोदा, उसके बाद ये सीवर लाइन निकल गई। अब ना तो वो करके तैयार हैं ना वो करके तैयार हैं। अब इसमें रात में अगर बच्चा इसमें कोई गिर जाए तो क्या हाल होगा। दूसरी चीज़ कि ये एक तो चलो सीवर की लाइन टूटी है, यहाँ सीवर साफ कराने के लिए पैसे देने पड़ते हैं, ये लाइन टूटी है कौन करेगा? यार सीवर साफ कराने के लिए जब हम गाड़ी मंगाते हैं तो गुलाब सिंह का तो ना तो यहाँ पर कोई जल बोर्ड का जेई है सुनील चौधरी, वो ना किसी पब्लिक का, आम पब्लिक का किसी का फोन उठाता, ना उनका गुलाब सिंह का कोई आदमी यहाँ पर ऐसा है जो काम को देखता हो। सबसे बड़ी बात है कि ये जनता जाए कहाँ। ये दो दो बार पब्लिक ने यहाँ पर उसको बहुत भारी बहुमत से जिता करके भेजा है। अब यहाँ पर पब्लिक जो है अपने आप को ठगा महसूस कर रही है। आठ साल से पूरी ना तो कोई रोड बनी है और ना ही यहाँ पर कोई पानी की समस्या। पानी की समस्या इतनी खराब है कि पीछे पूरा नन्हे पार्क में आप राउंड लगा सकते हो कि अगर एक भी आदमी ये कहते कि यहाँ पर पानी आ रहा है और पानी ढंग का आ रहा है तो भाई साहब सबसे
ज़ाहिर सी बात है, अब ये पाइप टूटी हुई दिख रही है तो पानी कैसे आएगा? हमारे साथ माता जी आप आप ये बताइए, पानी आ रहा है इस इलाके में, मीठा पानी?
मीठा पानी आता है लेकिन उसमें कीचड़ आता है, तीसरे दिन चौथे दिन थोड़ा बहुत आएगा, नहीं तो नहीं आता।
ये हाल कब से है, इस सड़क का हाल कब से है?
अरे भैया हमें तो यहाँ डेढ़ साल में तो बेचने को घूम रहे हैं, कोई ले ले तो बहुत बुरा हाल है। यहाँ से गली वाले सब बहुत दुखी हैं, बहुत ज्यादा है, इतने दुखी।
गली वाले दुखी। आगे आगे गली वाले कुछ लोग भी है, उन लोगों से भी बात करने की कोशिश करेंगे। ये हाल कब से सड़क का है और क्या क्या समस्या आप लोगों को हो रहा है?
से हो लिया ना तो को गली बनी यार, ना पानी की। तीसरे दिन इतना गंदा चौड़ा पानी आवा है, गरीब आदमी बोतल ले ले के आके पानी पी रहा है। और ये समस्या पाँच दिन हो गई
आठ साल से ये समस्या है और गुलाब सिंह नौ साल से विधायक है, उनके विधायक बनने के एक साल बाद से समस्या शुरू।
देखने भी नहीं आ लिया, फोन भी कर लिए, आया नहीं अभी तक यहाँ।
अगर वो विधायक बने हैं तो आप लोगों के वोट से ही बने होंगे, आप लोगों ने वोट दिया होगा किसी उम्मीद पे, ऐसे छोड़ दिया आप लोगों को?
नहीं रहा बिल्कुल भी, क्या कर, नहीं आ रहा। दो बार फोन भी किया हमने, फिर भी नहीं आ रहा हो।
हम लोग टैंकर में पानी भरते हैं, हम लोग को पानी बिल्कुल नहीं आ रहा है, टैंकर में भरते हैं, भीड़ भीड़का में मारपीट हो जाता है। बताइए, ये खड्डा है, बच्चे छोटे छोटे हैं, गिर जाएंगे तो क्या हाल होगा बताइए, आप सोचिए जरा क्या हाल होगा।
हम लोग टैंकर से पानी पीते हैं, जब से गुलाब सिंह यहाँ जीता है यहाँ से एक बार भी नजर नहीं आया। और ये खोद खोद के जा रहा है। हमारे घर में सोलह तारीख को फंक्शन है, कहाँ पे टेंट लगाऊं मैं, मेरे घर के आगे खोद के गया है ये, वो कोई सुन के राजी नहीं है।
क्या ये गटर का पानी घर के अंदर जाता है और क्या यही गटर का पानी हम सब पिए और कोई पानी नहीं है।
यही गटर का पानी
जो मोटर चालू करते यही पानी जाता है, घर के अंदर जाता है, तो क्या यही पानी पी के यही इसलिए वोट देते हैं? हाँ, इसीलिए
भी डैमेज हो चुकी है तो दूसरी पानी की लाइन भी पड़नी, वो भी नहीं सुनते कुछ।
ठीक करने नहीं आते कोई अधिकारी, कोई
कोई नहीं सुनवाई है भैया, कोई नहीं सुनवाई हो रही है, इतने परेशान हो गए हैं आज आठ दस साल से, कुछ पूछो नहीं।
वही उल्टे पाइप उप तोड़ के चले जाते हैं, पानी में नहीं आते, खरीद खरीद के सब परेशान है पानियों की।
पानी नहीं आ रहा है बिल्कुल भी, गंदा यही पानी अंदर जा रहा है।
पानी की और सीवर की प्रॉब्लम तो भैया ये गटर के पानी की तो है ही है। अब पानी जो है यहाँ से गंदा नहीं आ रहा, पानी तो पीछे से ही जो सप्लाई है ना, इस गली की पानी की सप्लाई ही बंद है। जो
पानी की सप्लाई बंद है।
जी। अब ये देखिए, ये दिव, ये दिव्यांग भाई साहब है, अगर गलती से यहाँ कुछ हादसा हो जाता है, थोड़ा सा इधर की जगह अगर ये अंदर चलेगा, फिर क्या होगा इनके साथ? भाई क्या समस्या आप बताओ?
समस्या कुछ नहीं है सर, ये जो यहाँ पे जो गड्ढा खोद रखा है इन लोगों ने, इन लोगों ने बहुत बुरा कर रखा है। कल के दिन अगर किसी बालक या कोई बच्चा अगर यहाँ खेलता रहता है, कोई बालक अगर इसके अंदर गिर गया है तो उसकी जिम्मेदारी कौन है?
फीट बताया जा रहा है गड्ढा है।
फिर बहुत गहराई गड्ढा है। आप बताइए कि यहाँ पे हम लोग भी जाते आते आते जाते रहते हैं, गलती से बाई चांस अगर मेरा हाथ स्लिप हो गया, कुछ भी हो गया हो, हैं, तो अगर कोई बच्चा ही गिर जाए, चाहे मैं ही गिर जाऊं, तो उसकी समस्या कौन है, उसकी कौन हल करेगा? सरकार करेगी? नहीं कर सकती।
देखिए इसकी जिम्मेदारी क्या अरविंद केजरीवाल लेंगे, लेकिन कैसे लेंगे, वो तो खुद तिहाड़ जेल में बैठे भ्रष्टाचार के केस में। हमारे साथ यहाँ अंकल जी है, बताइए अंकल जी क्या समस्या है?
समस्या सबसे पहले तो ये आईजीएल वालों ने गड्ढा खोदा और इसको खोद के सीवर वाले तोड़ दिया। सीवर वाले कोई जिम्मेवारी नहीं ले रहे हैं, आईजीएल वाले कोई जिम्मेवारी नहीं ले रहे हैं, वो इसको कह रहा है, वो इसको कह रहा है।
सुना अभी कुछ कर्मचारी यहाँ पे कुछ काम करने भी आए थे,
आईजीएल वालों ने काम करने के लिए आए, उन्होंने नब्बे हज़ार का बिल बना के बिजली उनको दे दिया जल बोर्ड वालों को। वो कह रहे हैं हमें नब्बे हज़ार दो तो हम काम करेंगे। अब काम
आप लोगों को भी बिल भरना पड़ रहा है, पानी का पानी का बिल भरना पड़ रहा है क्या?
पानी का बिल भर रहे हैं, सब कुछ भर रहे हैं, लेकिन पानी आता ही नहीं है।
पानी का बिल भर रहे हैं लेकिन पानी नहीं आ रहा, क्या समस्या आप बताइए?
भाई साहब दो तीन दिन हो गए, ये बिल्कुल मेरा घर का इधर की सैन सैन ले लीजिए, मेरा ये घर, ये मकान है, ये मेरा मकान है, पानी नहीं है, ये सीवर इतना लंबा चौड़ा है, सीवर की पाइप तोड़ के वो वो देखो।
इनके घर का ये देखिए ये पाइप टूट गया। आप, आप बताइए इस घर में पानी कैसे जाएगा?
पानी आता है, आधा घंटा भी नहीं आता, दो बाल्टी भरते हैं पानी बंद हो जाता है, और इतना गंदा पानी पीने लायक नहीं होता, उस पानी को फिर भी हम पीते हैं, क्या करेंगे मजबूरी में।
एक तरफ प्रधानमंत्री स्वच्छ भारत की बात करते हैं, दूसरी तरफ दिल्ली सरकार है, देखिए इस तरीके से इनके घर के सामने स्वच्छता फैलाई हुई है, ये स्वच्छता आपको दिख रहा होगा।
रात भर उठे रहते हैं, रात भर उठे रहते हैं, दो तीन दिन, दो तीन दिन हो गया आज।
जी
वोट मांगेंगे तो हाथ जोड़ के, और जब वोट जीत गया तो बस हो गया, खेला खत्म। हाथ जोड़ के वोट मांगने के लिए आता है तो ऐसे हाथ जोड़ के लिए काम करने के लिए भी तो आना चाहिए ना।
तो इस बार गुलाब सिंह आपके क्षेत्र में आएंगे वोट मांगने, अगला साल विधानसभा चुनाव है, तो किस हाँ
चप्पल से मारेंगे, चप्पल से मारेंगे, क्यों आएंगे वोट वोट मांगने? जब काम नहीं करेगा तो वोट मांगने का उसको हक किस किसने दिया है बताइए, किसने दिया है वोट मांगने का?
नहीं किया तो वोट मांगने का अधिकार किसने दिया है? काम नहीं किया गुलाब सिंह।
नहीं किया है, कोई काम नहीं किया है।
पानी सबसे पहले तो पानी है, सबसे पहले तो पानी है। गैस का पाइप फट गया है, तीन दिन से खाना नहीं बना है घर में, खाना क्या खाएंगे हम? जब ठीक कराएंगे तब गैस नहीं है।
बताइए, गैस का पाइप फट गया, घर में खाना नहीं बन रहा, पानी नहीं आ रहा। अब आप समझ सकते हैं इस मोहल्ले के लोग कैसे जीवन जीने पे विवश हैं, आखिर जिम्मेदार कौन है इसका? और कुछ लोगों से बात करेंगे हम।
सबसे पहले बड़ी बात, अब एक प्रण नन्हे पार्क वालों ने और कर लिया है कि अगर आम आदमी पार्टी का कोई सा भी कार्यकर्ता या गुलाब सिंह अगर यहाँ दिखाई दिया तो उसके साथ में क्या होगा, उसका जिम्मेदार स्वयं गुलाब सिंह और गुलाब सिंह के कार्यकर्ता होंगे, क्योंकि इस पूरा टाइम सात साल उनका ना तो कोई कार्यकर्ता दिखाई दिया यहाँ पर काम कराने के लिए और ना ही स्वयं गुलाब सिंह। तो अब उनकी जिम्मेदारी स्वयं की होगी और अपनी जिम्मेदारी लेकर के नन्हे पार्क में प्रचार करने आए यहाँ पे। तो ये एक लास्ट उनको चेतावनी है, अगर या तो काम ढंग से कराएं।
देखिए गुलाब सिंह के लिए कितना आक्रोश लोगों में भरा है, आप बताइए।
नन्हे पार्क के लोगों ने जो वोट दिए थे, ये सोच के दिए थे कि नायक फिल्म में था अनिल कपूर, उसके नायक निकलेगा, लेकिन ये तो खलनायक निकला केजरीवाल।
ये चोर है चोर है गुलाब सिंह चोर है दोगला इंसान है।
चोर है केजरीवाल, चोर। गुलाब सिंह और भी जो उसके कार्यकर्ता हैं, कोई भी सुनवाई नहीं है, कहीं भी कोई सुनवाई नहीं है। ये खड्डे खोद दिए, कभी पाइप तोड़ दिए, एक दूसरे पे पार्टियों का नाम लगा रहे हैं, मतलब सारी राजनीति है ये।
आखिर अब ये जो टूटा है, ये इसका मरम्मत कराने का जो ज़िम्मेदारी है किसके अंडर आता है, किसे लेना चाहिए, ये आप बताइए।
ये सबसे मैं आपसे बता रहा हूँ कि अभी फ़िलहाल तो जल बोर्ड की ज़िम्मेदारी है कि भाई काम खराब हो गया तो इसका जिम्मेदार कौन है? जल अब जल बोर्ड आ गया तो काम करे, काम तो जल बोर्ड ही करेगा। सबसे पहले बीएसएस है, बीएसएस की
हाँ हाँ वो फ़िलहाल आतिशी संभाल रही है वो मंत्री मंत्रालय इसका।
ऐसा है जी, सबसे बड़ी बात है कि उनका तो मामला हो चुका है बिल्कुल खत्म। मैं चाहता हूं कि सबसे बढ़िया है कि सारे इस्तीफा देकर के राष्ट्रपति शासन दिल्ली में लगा दें, ज्यादा बढ़िया रहेगा। ना तो जो बेड़ा गर्क जो किया है ना दिल्ली का, ये थोड़ा बहुत बच रहा है। मैं कह रहा हूँ भगवान भरोसे चल रहा है, इसको भगवान इनको सद्बुद्धि दे और ये इस्तीफा देकर के अपने अपने घर को जाए उल्टे।
तो ये आपके सुनेंगे कैसे? फ़िलहाल तो ये अपने मंत्रियों को, लोगों को बचाने में लगे, खुद एक एक करके सारे नेता जेल जा रहे हैं आम आदमी पार्टी।
सबसे सबसे बड़ी बात यह है, जो आदमी ईमानदारी का चोला ओढ़ करके आया था कि भाई मेरे से बड़ा ईमानदार कोई नहीं है, सबको गालियां बकता था, भाई लालू बेईमान, मुलायम बेईमान, आज की डेट में मैं कह रहा हूँ सबसे भ्रष्ट और सबसे भ्रष्ट आदमी केजरीवाल निकला और उनको गाली देके इसमें चढ़ा। आज वो इस्तीफा दे, नैतिकता की बात करता था, कोर्ट की इतनी भयंकर टिप्पणी आने के बाद भी, और इतना बेशर्म आदमी के इस्तीफा नहीं दे रहा है वो, तो इससे ज्यादा गिरा हुआ आदमी और कौन हो सकता है जो अपने बच्चों की कसम खा गया।
देखिए छोटे छोटे बच्चे, अगर गलती से कोई बच्चा इसमें गिर जाए फिर क्या होगा? बाबू आप लोग यहीं पे रहते हो, उस घर में रहते हो, तो उधर से इधर के कैसे जाते आते हो?
हाँ यहाँ से हाँ।
इसी रास्तों से जाते आते हो। देखिए कितना खतरनाक रास्ता है, एक बार रास्ता दिखाइए आप। इस रास्ते से जाते हैं, अगर रात में अंधेरा अगर हो गया, अगर लाइट चली गई बाय द चांस, फिलहाल हमें एलईडी भी यहाँ नज़र नहीं आ रहा है, यहाँ पे एक एलईडी लाइट आपको दिख रहा है, तो अगर लाइट चली गई, किसी बच्चे का कोई दुर्घटना हो जाता है, कौन जिम्मेदार होगा?
ही नहीं इसमें इतना गहरा गड्ढा करके रख दिया है, इसमें अगर कोई बच्चा गिर गया तो दिखेगा भी नहीं, किसी माँ बाप ढूंढते ही रह जाएंगे कि हमारा बच्चा कहाँ है, मतलब कोई खबर नहीं है। वैसे पौधों को तो चेक करने आएंगे, ये नहीं देख रहे कि ये गटर का पानी क्या हालत हो रही है, इसको हम देखें जनता कैसे परेशान है क्या है।
पानी नहीं आएगा, ऐसी बदबू फैली रहेगी तो बीमार ही होंगे।
गैस का पाइप भी तोड़ दिया हमारा है गैस की, और कल हम ऐसे सारा दिन भूखे मरे, पड़ोसियों के चाय बना बना के पी।
ये जो हो रहा है ये गलत हो रहा है। देखो इसके अंदर हुआ क्या क्या, दो तीन जने शामिल थे इसके अंदर, एक बीएसईएस, एक आईजीएल, उसके बाद आता है दिल्ली जल बोर्ड जो कि कोई सुनवाई करता नहीं। आए दिन महीने में दो बार सीवर भरा होता है, कोई सुनवाई नहीं होती। सीवर वाला आता है, वो बोलता है हमें अलग से पैसे दो तो हम सीवर साफ करेंगे, नहीं तो हम नहीं करेंगे।
सीवर साफ करने के अलग से पैसे, ये तो फिर भ्रष्टाचार अपने लेवल पे है भाई यहाँ पे, क्योंकि ये जल बोर्ड करवाएगा, दिल्ली सरकार करवाएगी, अलग से पैसे पब्लिक क्यों भरेगी?
महीने महीने यहाँ सीवर बहता रहता है, कोई सुनता नहीं। गाड़ी बुलाने के लिए चार चार चक्कर मारने पड़ते हैं तब जाके कोई गाड़ी आती है। ये तो हाल है यहाँ के।
अब जाहिर सी बात है, जब मुख्यमंत्री खुद जेल में हो, उनके मंत्री आतिशी पे खुद आरोप हो, वो कैसे आप लोगों के सुनेंगे?
वो भैया पहले अपना बचाव करेगा, हमें तो जब बाद में देखेगा, हमें तो जब देखेगा ना जब उसका बचाव होगा, हमारे लिए कुछ नहीं करेगा वो, हमारे लिए तो खड्डे में डूब जा, बस ये काम है।
इसलिए आप लोगों ने वोट दिया था केजरीवाल।
चप्पल खाने को मिलेगी, यहाँ भी गए ना चप्पल खाएंगे बहुत ज्यादा। जाओ।
अरविंद केजरीवाल कहते हैं दिल्ली की महिलाएं हमारे साथ है, दिल्ली की महिलाएं। हाँ
कोई नहीं है, जाओ
देख लीजिए, दिल्ली की महिलाएं कह रही है हम नहीं है केजरीवाल।
भैया गिर मत जाइए वहाँ,
पानी भरा पड़ा है भैया, ये क्या हालत हो रही है यहाँ पर। है, पानी यहाँ बिल्कुल आता नहीं है, पूरी रात जगते निकल जाती है, इतना गुस्सा आता है। सुबह बच्चों के लिए उठो, खाना वाना बनाना, बस यहाँ पर पानी के लिए रोते रहो रात भर। कोई कोई
तो अब देखिए करोड़ों के शीश महल में, करोड़ों के शीश महल में बैठकर बस दावे कर देने से कि दिल्ली की महिलाएं हमारे साथ है, वो महिलाएं आपके साथ कैसे होगी? अब आप शीश महल में बैठकर अगर दावा करते हैं ये महिलाएं हमारे साथ है, ये बहनें हमें वोट करेगी, लोकसभा चुनाव सातों सीट हमारा गठबंधन जीत रहा है, तो कैसे जीत रहा है? जमीन की सच्चाई कुछ और बतला रही है। ये आप जमीन की सच्चाई देखिए। जी अंकल जी।
क्या कहते हैं, प्राइवेट गाड़ी खो दूंगा, सब ने पक्के कर दूंगा और एक भी प्राइवेट गाड़ी आपको लाइन पर नहीं मिलेगी। जो पानी के टैंकर हैं सारे खत्म कर दूंगा, इसमें रिश्वत चलती है। पानी के टैंकर कितने चल रहे हैं आजकल?
केजरीवाल के ऐसी तैसी, जब कोई काम ना हो यहाँ।
सड़क बना दिए हम, पानी घर घर पहुंचा दिए, से अरविंद केजरीवाल जी दावा करते थे दिल्ली को लंदन पेरिस बनाने की, हमने यहाँ पे आपको दिखा दिया है इस इलाके से कि आखिर उनके दावों की सच्चाई क्या है।
एक बार भी नहीं आए यहाँ।
मैं जाता हूँ ना उधर अपने दोस्त के घर, तो ये सब देख के मेरे को बहुत गंदा सा होता है और एकदम गंदी बदबू आती है इधर, चलना फिरना मुश्किल हो उधर से जाता हूँ कभी कभी इधर से।
जाते हो? किस रास्ते से? इसी
इधर मेरा कल रात छोटा भाई इधर खेल रहा था।
कैसे जाते हो देखिए, उस पे चढ़ के अगर कोई पत्थर लग गया, अगर कोई पत्थर ऊपर नीचे हो गया, कहाँ गिर कर जाएगा सीधा आदमी? क्या समस्या है सीवर और यहाँ जो सड़कों पे पानी बह रहा है?
साहब यहाँ तीन सीवर हैं, तीनों रोज बहते हैं। दो स्कूल हैं यहाँ पे, इधर भी दो इधर हैं, और ये चौक है, चौक के ऊपर ये हाल है कि यहाँ चलना फिरना मुश्किल हो गया और टट्टी का पानी बाहर निकला हुआ, टट्टी में से हम लोग आते जाते हैं।
लेकिन अरविंद केजरीवाल दावा करते हैं सड़क हमने दिल्ली का ऐसा कर दिया, लंदन पेरिस बना दिया है दिल्ली को।
हाँ, तभी तो जेल में है ना केजरीवाल है, किस लिए एक बार लंदन पेरिस आके देखे ना।
पीने का पानी आता है घर?
पीने का पानी यहाँ नरक है, अगर टूटी चला दोगे तो उसमें भी टट्टी निकलती है।
काला पानी आता है।
हाँ, गंदा पानी, गटर का पानी आता है। हाँ, गटर का।
जाहिर सी बात है गटर भरा हुआ है तो ये बाहर निकलेगा ही। और इस गंदगी के बीच मोहल्ले के लोग किस तरीके से आने जाने पे विवश है।
ये अभी भरेगा, सुबह शाम भरा रहता है और बारिश हो जाती है तो इतने इतने पैर पानी में, घुटने भर पानी में चलते लोग। हाँ, बच्चों का पढ़ना लिखना बंद हो जाता है।
कौन जिम्मेदार है इसके लिए?
यहाँ की सरकार है, जो यहाँ का वो है, जो बना हुआ वो जिम्मेदार है।
आखिर यहाँ विधायक गुलाब सिंह है, नौ साल से विधायक है, आप ही लोगों ने वोट देकर विधायक बनाया होगा ना?
हमने उनको जानते नहीं कैसे हैं, उनकी शक्ल यहाँ नहीं दिखती। हाँ, आते नहीं है यहाँ पर।
वोट लेने के बाद से यहाँ आए नहीं कभी?
यहाँ पे वो तो मर जाएं तब अच्छा है, जब हमें नरक में रखेंगे वो मर जाएं।
पानी आता है इलाके में, पीने वाला पानी?
नहीं, पानी नहीं आता है, टंकर टंकर आता है, पानी कहाँ आता है।
और कुछ लोग कह रहे हैं पैसे भी भरने पड़ते हैं, पीने के पानी अलग से जो लाते हैं उसके पैसे भी भरने पड़ते हैं।
हाँ, पैसा से लाता है ना वो बिसलरी वाली।
तीस रुपए की कैन लाते हैं आप?
हाँ।
तो केजरीवाल कहते हैं हम तो पीने का पानी घर घर तक पहुंचा दिए, स्वच्छ पानी पहुंचा दिए।
नहीं, झूठ बोलता है। हाँ, झूठ बोलता है, पानी कहाँ।
सर पानी तो नहीं आता, लेकिन मैं आपको बिल दिखाता हूँ, बिल हर महीने आता है।
तो देखिए ये अभी बिल दिखा रहे हैं हमें, और सीएम साहब दावा करते हैं फ्री पानी हम दे रहे हैं दिल्ली वासियों को।
सर एक बार एक बार आप क्लोज करके ले लीजिए, पैंतीस हज़ार कुछ रुपए का है बिल ये, पैंतीस हज़ार चार आठ सौ कुछ समथिंग कुछ होगा ये।
इनके पानी का बिल बताया जा रहा है यहाँ पे तेरह मार्च तीस हजार चार सौ अंठानवे generated, please pay by due date thirty March दो हज़ार चौबीस। तो फ्री पानी की बात दिल्ली के सीएम करते हैं, ये आपके सामने पानी का बिल यहाँ पे, और उसमें भी जो लोग बता रहे हैं गंदा पानी, काला पानी, सीवर का मल वाला पानी इनके घरों में आ रहा है।
कहाँ कहाँ निकल के जाएंगे ऐसे रोड पे, कैसे निकल के जाएंगे? ये बच्चे स्कूल जाएंगे या इन कीचड़ों में खेलते रहेंगे? ये केजरीवाल है, ये गुलाब सिंह है, अभी उनके प्रत्याशी महाबल मिश्रा जी हैं, वो उनके काम के काम के ऊपर वोट मांग रहे हैं।
ये देखिए आंटी ने यहाँ पानी लाया है, ये सीवर वाला बदबू इस पानी से आ रहा है, तो ये बदबू वाला पानी आखिर पिएगा आदमी तो कहाँ जाएगा?
सीवर का पानी है ये।
शायद इसीलिए लगता है केजरीवाल जी ने मोहल्ला क्लिनिक बनवा रखा है। आप ये पानी पीजिए, बीमार होइए, उनके मोहल्ला क्लिनिक जाइए।
क्या जाने हम हर घर में बीमार है।
हर घर में बीमार,
मैं अपने लुगाई को एडमिट करा के लाया हूँ। ये गुलाब सिंह मर गया कि जिंदा है पते नहीं है, विधायक है कि नहीं है।
शायद अब समझ में आ रहा है उनके मोहल्ला क्लिनिक का जो प्लान था शायद इसीलिए था, पहले वो गंदा पानी देंगे, आप बीमार पड़ोगे, फिर मोहल्ला क्लिनिक आपको जाना ही पड़ेगा, जहां एक ओ आर एस की घोल की आपको पर्ची दे दी जाएगी, वो घोल पीजिए, दो दिन में फिर आप स्वस्थ हो जाइएगा।
बहुत सीवर का पानी आता है वही लाइन में, सीवर वाला पानी आता है लाइन में काला।
बहुत बुरी हालत है।
अंकल जी परेशान हैं इस सीवर से?
बहुत ज़्यादा परेशान है।
दस साल से हम लोग रह रहे हैं, अब पानी तो ख-, मीठा पानी तो यहाँ पे नसीब ही नहीं हुआ। पीछे फैक्ट्री लगी हुई है, वहाँ पे सारा सप्लाई जाता है।
हम यहाँ पे पाँच साल से परेशान है पानी के लिए, ना हमारी बीजेपी सुन रही है, ना आम आदमी सुन रहा है, कोई भी नहीं सुन रहा है। और आज चार महीने से पाइप उखाड़ के छोड़ दिए हैं और गांव में ही कुछ लोग हैं ऐसे असामाजिक लोग जो इसको जोड़ने नहीं दे रहे हैं यहाँ पे, और सारे परेशान हैं, पूरे कॉलोनी पानी के लिए परेशान है इस रोड पे।
पुरानी लाइन उखाड़ ली।
पुरानी लाइन उखाड़ गई और नई लाइन जोड़ने नहीं दे रहे हैं।
दिल्ली जल बोर्ड के सभी अधिकारियों से मिल चुके हैं, सिर्फ आश्वासन ही मिल रहा है, कोई काम करने के लिए अभी तक कोई पहल नहीं हुई है उनकी तरफ से।
तो आखिर इस तरीके से हवा हवाई दावों के साथ इस तरीके से दिल्ली की जनता का दिल नहीं जीत सकते। जमीन की सच्चाई फिलहाल यहाँ कुछ और ही कह रही है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।